जैसे रहाम दोस्तों अभी हम पांच में आठ का भाग कैसे दें यह सिखेंगे तो 5 divided by 8 या इसको ऐसे भी लिखावा मिल सकता आपको 5 by 8 ठीक है सबका मतलब एक ही है चलिए डिवाइड करना शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हम यहाँ पे कब डिवाइड कर पाते हैं जब यह संख्या क्या होनी चाहिए जिस संख्या का हम डिवाइड करें उससे बड़ी होनी चाहिए यहाँ पर किस से बड़ी होनी चाहिए आपकी 8 से बड़ी होनी चाहिए तो दोस्तों क्या करें बड़ी है यह नहीं है तो हम यहाँ पर point लगा देते हैं जैसे यहाँ पर point लगता है तो इसके साथ आपका एक zero आ जाता है अब यह कितना बन गया पचास बन गया देखिए दोस्तों यानि इसमें हम 8 का divide अराम से कर सकते हैं अब हम क्या करें दोस्तों आठ का पहाड़ा कितनी वार बोले है कि आपका पचास से बड़ा नहीं आना चाहिए चले आठ का पहाड़ा लिखते हैं बोलते हैं पूरा basic से समझते हैं और ऐसे अन्य एक्जांपल देखने के लिए हमारे चैनल के playlist में विजिट करें देखिए पचास से बड़ा आ गया लेकिन ये क्या है पचास से बड़ा नहीं है इससे पहले वाला बेखिए यहां से पचास से बड़ा नहीं है यह कितनी वार पारड़ा बोलने पर आ रहा है छे वार बोलने पर जितनी वार पारड़ा बोलने पर उतनी वार आपका भाग चला गया है क्या रहा है छे वार पारड़ा बोलने पर 48 आ रहा है ठीक, ऐसे आसानी से अराम से समझना है, 50-48 कितना आ गया, 2 आ गया सर, हमने पॉइंट लगा रखा है, इसके साथ हम 1-0 लिख सकते हैं, यह बहुत important बात है, पॉइंट एक वार ही लगाया जाता है, ठीक, अब दोस्तों 8 का पाड़ हम 2 वार बोलें, 3 वार बोलें, देखिए, 20 से बढ़ा आ गया, लेकिन 2 वार बोलने पर, क्या है, 20 से बढ़ा नहीं, कितना आ रहा है, 16 फिर मैंने सर इसको गटाया, कितना आ गया, 4 आ गया, पॉइंट लगा रखा है, तो मैं चुप साब इसके साथ 0 लगा दिया, देखिए, 8 का पाड़ हम जब 5 वार बोलते हैं, त आ टू पंजा, 40, पाड़ बोलने पर है, यहन्य हएं भाग कितने वार चला गया, 5 वार, कितना आ रहा है, वह आपको यहां नीचे लिखना होता है, फिर इसको गटाना होता है, 40 मैंने 40 क्या आ गया, 0 आ गया, तो इसके बराबर आपका रिजल्ट क्या आ गया, 0, 5, 6, 2, 5, यह आपका क्या है भाग फल है और यह आपका जीरू क्या है यहाँ पर सेंसफल है ठीक है तो इस तरीके से हम अपना डिवाइड करना सेखते हैं वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट कर बताएं जैसरी राम हरे किश्णा